हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके चैनल पे। तो चलो, एक्सट्रीमली सॉरी मैं लास्ट दो दिन से आपको मार्केट एनालिसिस वीडियो नहीं कर पाया क्योंकि due to some personal reason. So अभी हम लोग उसको कंटिन्यू करेंगे। तो जो आज मार्केट में क्या हुआ, आज मार्केट ने इतना बड़ा गैप अप ओपन हो गया। मैं भी लाइव में बोल रहा था कि मुझे इंटरेस्ट ही नहीं आज मार्केट में ट्रेड करने के लिए, क्योंकि ये जिस तरह गैप अप ओपन हो गया था यहाँ पे सब लोग कंफ्यूज थे। मार्केट इतना बड़ा गैप अप ओपन होने के बाद आप अगर देख सकते हो तो ये कंटिन्यूसली एक पुल बैक के साथ, एक प्राइस एक्शन के साथ, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि मार्केट जितना प्राइस एक्शन के साथ गिरता रहेगा चांसेस बहुत कम होते हैं कि वो रिकवरी कर दे। रिकवरी करने के लिए इसको एनी how एक डब्ल्यू पैटर्न करना पड़ता है या फिर इस तरह कोई inverted head and shoulder pattern करना पड़ता है, तब मार्केट रिकवर होता है। वो जितना फास्ट गिर जाएगा चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि वो उतना फास्ट रिकवर हो जाएगा। तो आज मार्केट कंटिन्यूसली गिरता गया। अगर आप हम हम लोग यहाँ से कैलकुलेट कर दे तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये देखो मोर देन 980 पॉइंट्स मार्केट गिर चुका है इतना बड़ा गैप अप ओपन होने के बाद। तो अभी हमारा प्लान ऑफ एक्शन क्या रहेगा, जैसे आपने सबने देखा होगा कि ग्लोबल न्यूज़ वगैरह यूएस फ्यूचर डाउन है, यूरोप मार्केट भी टोटल डाउन है, तो चांसेस बहुत ज़्यादा है कि देखते हैं अभी यूएस मार्केट कैसे ओपन होता है, वो भी गैप डाउन ही ओपन होने वाला है। तो अगर मार्केट ने कल बहुत बड़ा इंडियन मार्केट अपना तो बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया, लास्ट टाइम जो मैंने आपको मार्केट एनालिसिस में भी वीडियो में भी बोला था, वीकली एनालिसिस में, कि यहाँ पे जो सेलर्स है ना, इनको टेंशन नहीं है, सेलर ऑलरेडी प्रॉफिट में है, सेलर ने ऑलरेडी इस मार्केट को प्रेशराइज किया हुआ है। अब देखना है कि बायर कितना अटेम्प्ट इस जोन पे करते हैं, क्योंकि बायर्स ने तीन बार इस जोन से मार्केट को पुश किया था, बट अभी ये मार्केट कहीं ना कहीं इसके नीचे क्लोजिंग करना स्टार्ट करा है। तो एज अ बायर अभी के लिए एकदम सेफ लेवल जो रहेगी 39,600 के ऊपर, एज पर मतलब अभी के प्राइस के हिसाब से यहां से यही लेवल बनती है जहां पे हम लोग एक एग्रेसिव बाइंग करेंगे। तब तक यहाँ पे बाइंग तरफ नहीं, जितना फास्ट हो सके सेलर को मार्केट को नीचे लेके आना पड़ेगा। जहां से मेरे ख्याल से अभी आ, देखा जाए तो 39,400 वगैरह ये लेवल है, उसके बाद फिर यहाँ से 38,000 तक के, सॉरी 37,500, 590 तक के लेवल से, तो ये अब दो लेवल्स हमें दिख रहे हैं। तो कल तो मार्केट इस जिस तरह पर ग्लोबल मार्केट है, अगर मार्केट कल बहुत बड़ा gap up gap down open हो गया 500 वगैरह लेवल पे, तो अब हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अभी हमें देखना है कि लेवल्स जो है कि किस लेवल के साथ हम लोग अभी सेलिंग का देखेंगे। सेलिंग का अभी हम लोग तभी देखेंगे जब अभी मार्केट ने हमें आज की क्लोजिंग कहाँ पे मिल गई। अगर मैं अब इसको 15 मिनट टाइम फ्रेम में लेके आता हूँ तो अभी हम लोग ध्यान से लेवल्स देखते हैं। ये देखो मार्केट का आ, मार्केट ने क्लोजिंग कहाँ पे किया है 39,000 के ऊपर, और अगर मार्केट कल यहाँ पे कहीं तो भी गैप डाउन ओपन हो गया।
फर्स्ट पंद्रह मिनट हम लोग वेट करेंगे, मार्केट को डायरेक्शन का वेट करेंगे कि मार्केट कहाँ पे निकल रहा है। अगर ये सुबह सुबह ही फर्स्ट फाइव मिनट्स में इसने इसका लो क्रॉस कर दिया, आपको मालूम है फर्स्ट पंद्रह मिनट में हम लोग तो ट्रेड नहीं करते, तो देखेंगे कि मार्केट किस तरह निकल रहा है। अगर मार्केट इस तरह निकलना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पे कहीं तो भी इसने सपोर्ट ले लिया, एक पुल बैक आ गया, नीचे से ट्रेंड लाइन डाल देंगे, उसके बाद हम लोग अगेन उसका सेलिंग का प्लान करेंगे। और अगर कल बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन होने के बाद एक इमीडिएट अगर मार्केट गैप भरने के लिए आ गया, देन हमारे पास एक जोन है, हमारे पास एक कौन सा जोन है, ये जोन है थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड, ये जो जोन है ना, इस जोन में कहीं ना कहीं फिर मार्केट रेजिस्टेंस ले सकता है, है ना। ये जो पूरा का पूरा जोन है, या फिर हम लोग यस्टरडे आप सॉरी आज की क्लोजिंग भी पकड़ सकते हैं, ये ये एज अ रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो अब मैं फ्रेश बाइंग कब करूंगा? देखो सेलर को ये जो पूरा का पूरा जोन है ना, मैं ये देखो, ये इस जोन को अवॉइड करो बाइंग करने के लिए, पूरा का पूरा इस जोन में ट्रेड मत करना, क्योंकि मार्केट ने पूरा का पूरा ये जो जोन है पूरा का पूरा सेलर ने इसको क्लियर कट यहाँ पे प्रेशराइज करके इस जोन को मार्केट ने ब्रेक कर दिया है। तो इस जोन में तो मैं बाइंग नहीं सोचूंगा, हम लोग बाइंग तभी सोचेंगे जब मार्केट इस जोन के ऊपर ब्रेकआउट करके यहाँ पे कहीं निकल गया, नहीं तो यहाँ पे ट्रेड अवॉइड कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पे अवॉइड कर देंगे। Level number one. Level number two, selling का जैसे हमने पहले बोला था कि मार्केट को फर्स्ट पंद्रह मिनट पे तो हमें ट्रेड करने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। यहाँ पे कहीं सपोर्ट बना लिया, एक छोटा सा रिट्रेसमेंट आ गया और देन इसने कंटिन्यू कर दिया, तो हम लोग यहाँ पे सेलिंग का प्लान करेंगे। सेलिंग का दूसरा प्लान रहेगा, अगर ये गैप भरने के लिए आ गया, यहाँ पे कहीं तो भी रिजेक्शन मिल गया, नीचे से एक ट्रेंड लाइन लगा दी, यहाँ पे हमारा सेलिंग का नंबर दो, ये दो हम लोग लेवल हम लोग सेलिंग के लिए देखेंगे। और अगेन बाइंग का लेवल कौन सा होगा? बाइंग का लेवल ये होगा, अगर मार्केट ने बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन होने के बाद यहां पे कहीं सपोर्ट ले लिया और फिर ये इस डे हाई के ऊपर अगर निकल गया, मतलब जहां से गैप डाउन ओपन हो गया, ये लेवल को निकाल दिया, तब हम लोग बाइंग का सोचेंगे और टारगेट हमारा इतना छोटा ही रहेगा थर्टी नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड वगैरह, सॉरी थर्टी नाइन थाउजेंड, ये टारगेट्स के लिए हम लोग बाइंग सोचेंगे। क्लियर कट, ओके, ये हमारे लेवल्स है। अगर कल मार्केट चलो पकड़ लिया कि ग्लोबल मार्केट ऐसा कुछ न्यूज़ नहीं है, मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, तो सिंपल है, अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन हो गया तो थर्टी नाइन थाउजेंड के नीचे जैसे ये कैंडल क्लोज करना स्टार्ट कर देगा, हम लोग बाइंग की तरफ देखेंगे। और अगर कल मार्केट बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया आज की तरह, अगेन हम लोग अवॉइड कर देंगे। बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया तो इस ये जो जोन है ना, इस जोन में क्लियर कट हम लोग अवॉइड करने वाले, यहाँ पे ट्रेड ही नहीं करना है। इस जोन को हम लोग अवॉइड करेंगे, इसको 700 600 के ऊपर निकलने दो, तभी हम लोग बाइंग की तरफ सोचेंगे, नहीं तो हम लोग नहीं सोचेंगे। ओके, ये हो गया bank nifty के लिए। अब हम लोग आते हैं निफ्टी में। निफ्टी तो क्लियर कट सबको मालूम है कि निफ्टी तो बियरिश तो पहले से ही थी, जैसे हम लोग बोलते हैं निफ्टी चप्पल पहन के रेडी है, तो निफ्टी ने सच में यार चप्पल तो पहन ही ली। बहुत बहुत।
बियरिश इसने क्लोजिंग दे दी है निफ्टी ने, और अपने एक रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ पे अभी निफ्टी अगेन आ चुकी है। ये देखो यहाँ अगर निफ्टी ने ये जोन निकाल दिया तो आने वाले टाइम में हम लोग निफ्टी के लिए 16,750 तक के लेवल सब लोग देख सकते हैं। ये वाले ये लेवल के लिए हम लोग फिर ये कर सकते हैं। अगर सेलर को है, सेलर को मार्केट को जिस तरह चल रहा है ना मोमेंटम के साथ निकालना पड़ेगा नीचे, है ना। तो अगर कल मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया तो हम लोग पंद्रह मिनट में आते, अगर मार्केट कर गैप डाउन ओपन हो गया तो स्टिल हम लोग सोचेंगे कि ये 800 600 वगैरह लेवल पे इस तरह कोई यहाँ पे एक पुल बैक की कैंडल लेता है तभी हम लोग प्लान करेंगे। क्योंकि क्या है, जो जिसको जिसको आदत है कि फर्स्ट टेन मिनट्स में आपको ट्रेड करना है आप कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट जो रिट्रेसमेंट फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स थर्टी मिनट्स में वेट करते हैं हम लोग को आराम से यहाँ पे कोई तो भी पुल बैक मिल जाएगा। तो लेवल नंबर वन हो गई सेलिंग करने के लिए। लेवल नंबर टू इंटरेस्टिंग रहेगा कि मार्केट सेवनटीन थाउजेंड पे कैसे रिएक्ट करता है। अगर इस मार्केट ने सेवनटीन थाउजेंड से अगेन कोई रिजेक्शन ले ली, अगेन हम लोग यहाँ पे सेलिंग का देखेंगे। जैसे अभी ये 200 लेवल, यहाँ यही हमारी बाइंग की लेवल थी, मार्केट ने एग्जैक्ट इसी लेवल से रिजेक्शन ले लिया, गैप अप ओपन होके शार्पली फॉल हो गया ये सेम टू सेम। तो ये दो लेवल्स रहेगी हमारी सेलिंग के लिए। बाइंग की लेवल कहाँ पे, अगर मार्केट कल बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया, मैं इस 200 पॉइंट पे इंटरेस्टेड नहीं हूँ बिल्कुल ट्रेड करने के लिए, क्लियर कट है, ओके ना बाइंग ना सेलिंग, यहाँ पे कोई ट्रेड ही नहीं करेंगे। बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो गया छोड़ देंगे, 200 के ऊपर अगर जैसे निकलता है तभी हम लोग सोचेंगे। मार्केट कल फ्लैट ओपन हो गया, सेम टू सेम इसके नीचे इसने ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया डे स्विंग के नीचे, इमीडिएट हम लोग पी की तरफ देखेंगे, टारगेट्स हमारे 16,800 वगैरह रहेंगे, है ना। तो ये दो लेवल्स है bank nifty निफ्टी के लिए। एज पर ग्लोबल मार्केट देखना अभी आठ बजे के बाद हम लोग चेक करते हैं, चांसेस बहुत ज़्यादा है, जैसे यूएस फीचर वगैरह सब डाउन है, यूरोप मार्केट डाउन है, तो अभी के हिसाब से तो मार्केट गैप डाउन ओपन होने के चांसेस है, बट स्टिल देखते हैं ओवरनाइट अगर कुछ होता है तो। ओके, सो तब तक आपका ख्याल रखना। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी मैंने वीडियो में नहीं रेगुलर दे पाया। सो, अच्छा लग रहा होगा तो आपका जेन्युइन यहाँ पे एक कमेंट कर देना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, जितने लाइक्स होंगे uh, अच्छा लगेगा। <laughs> सो, चल तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.